अगर सदन विशेष्टा विपक्ष मेरे वक्तव्य को सुनने का धैर्य रखे तो बहुत चारी चीज़े उजागर हो सकती है इडिय को सुनने केरो ऑदागर आपर स्वागर वरान। अट्रच्छ्झ माधै। अध्याक्ष महादे, सबसे पहले आपकी पीच पर आपके आसन पर जिस प्रकार का आक्रमक बरताव आज देखा गया उसका मैं खंडन करती हूँ पहली बार राश्रिके के हास में भारत माप की, हत्याकी बात की और कांग्रेस पाटी यहाँ पर तालिया बजाती रही जो भारत की हत्याकी बात पर कांग्रेस पाटी ने ताली पिटी आज इस सदन में इस बात का संकेत पूरे देश को दिया कि मन में गद्दारी किसकी है मैं आज हिंदुस्तानी होने के नाते कहती हूँ मनिपूर खंडित नहीं है, विभाजित नहीं है, मेरे देश का अंग है मैं इनसे पूछती हूँ इनहीं के अलाइंस के एक सदस्य बैखे हैं जिन्होंने तमिल नाडू में कहा कि भारत का मतलब मात्र उत्तर भारत अगर हिम्मत हो रहा हूँ गांधी में तो आकर भारत के उपर इस प्रकार का कटाच्छ करने वाले इमके के अपने साथी का खंडन करके बताएं कांग्रेस पाटी के एक मेता ने कश्मीर में रेफिरेंडम की बात की अगर हिम्मत है गांधी खांगान में तो इस सदन में और इस देश को बताएं कि कश्मीर को देश से हटाने की साजश में Congress के उस नेका का वक्त अव्यत्यू है You are not India Because you define corruption in India You are not India Because you define incompetence You are not India एक प्रिट माने सदर्श ये तरीका ठीक नहीं है सदर्श में नारे बाजी करना तरीका ठीक नहीं है Please माने सदर्श बेठिये उनको अपनी बात के नहीं दीजिए आपने अपनी बात के ये ये तरीका ठीक नहीं है No, no गलत तरीका है आपका No गलत तरीका है आपका इसमर्ती जी पुरा कहती हूं अध्यक्ष महदेर शायद अपने ही कोला हल में सुन ना पाएं हो मनिपुर हमारे देश का अभिन अंग है खंडित न था ना है न कभी होगा इनके UPA के अलाइंस के एक नेता ने तमिलनाडू में एक वक्त अब ये दिया है पुना कहती हूं कि भारत का मतलब मात्र उत्तर भारत मैं आज गांधी खांडान से कॉंग्रेस पार्टी से पूछना चाहती हूं क्या भारत केवल उत्तर भारत है अगर दम है तो अपने पार्टनर को मुतोर जवाब दे अगर हिंदुस्तान में आस्ता रखते है कॉंग्रेस के एक नेता ने अध्यक्ष महदे कोट में जाकर वक्त अब्य दे दिया कि कश्मीर में रिफरेंडम की तलाशना चाहिए संभावना मैं आज कॉंग्रेस पार्टी से पूछना चाहती हूं क्या उनके आदेश अनुसार ये वक्तव्य की कश्मीर का खंडन हो भारत विभाजित हो क्या ये कांग्रेस के नेत्रित्व के आदेश के अनुसार है अध्यक्ष मौदे पुना कहती हूं हमारे राष्ट के संसदिये इतिहास में आज तक भारत मा की हत्या की बात करने वाले कभी भी बैट कर मेज नहीं थपतपाते कांग्रेसियों ने बैट कर मा की हत्या के लिए मेज थपतपाई है ये बात करते हैं इनसाफ की ये चहरा धूमिल है ये चेहरा धूमल है, मैं बताओं किसका चेहरा है, ध्यक्ष महदे, ये चेहरा है गिरिजा टिक्कू का, सुन लीजिए पंड़ितों की दास्तान आप भी, गिरिजा टिक्कू का, ये चित्र है, नभे के दशक में, एक महिला, युनिवर्सिटी में अपना पेचेक लेने जाती है, सारी बाते करूँ, अपना पेचेक लेने जाती है, बस से घर लोटने का प्रयास करती है, उसको पाँच मर्द बस से खीच कर टैक्सी में ले जाते हैं, बलातकार करते हैं, और फिर आरी से उसका बदन काट देते हैं, जब गिरिजा टिक्कू के जीवन पर, एक फिल्म में एक प्रती आया, एक प्रती आया, मैं आज कहना चाहती हूँ, कि कॉंग्रेस के कुछ प्रवक्ताओं ने उसको प्रपगेंड़ा कहा, सरला भट, सरला भट, आप नहीं चाहतें कश्मीरी पंडितों की दास्तान कहीं सुनाई जाए, आप नहीं चाहतें वो अडेंटिफाइ हो अज बिक्टेम्स, सरला भट मेडिकल स्टाफ थी, नब्बे के दशक में उसको उसके इंस्टिटूट से अगवा करके गैंग रेप किया गया और सड़क के किनारे रप्ठा गया, आज मैं पूछना चाहती है, कि एक तरफ इनकी अलाइंस के लोग हिंदुस्तान को विभाजित करने की बात करते हैं, ये आज अपने आपको इनसाफ के पुजारी बताते हैं, लेकिन मुझे बताईए, गिरजा टिक कू सरला बट को कब इनसाफ मिलेगा हैं, हर गली हर महले में एक स्लोगन गूँचता था, पंडितों के बीच, रलियू सलियू गली, पुना कहती हूँ, रलियू सलियू गलीयू आप चिलाना बंद करें, समझे पहले, रलियू सलियू गलीयू या तो अपना धर्म बदलो, या कश्मीर छोड़ो, या यहीं मरो, उनकी आवाज भारत की आवाज नहीं है, उनकी आवाज को आपने कभी नहीं सुना, मैं आज कहती हूँ, इन्हों ने कहा, अश्रू बहाए, ब्रहमन किया, 84 के दौरान में, मुझ जैसे कई लोग देश की राजधानी में थी, और किसी का वक्त अब या ना सुने अध्यक्ष जी, एक प्रत्रकार है, प्रणे गुपता, उन्होंने लिखा, के सिख बच्चों को कैस्ट्वेट करके, उनके अंगों को उनकी मा के मुँ में ठूसा गया, आज बोलती हूँ, त्रिलोकपुरी में, तीस औरतों को एक अठा करके, चीला गाओं में ले जाकर उनका बलातकार किया, सुल्तानपुरी में, एक महिला ने आफिडेविट दी है, मेरे हजबन को मार दिया, बेटी को शादी से एक रात पहले उठा कर ले गए, और उसका बलातकार किया, एक 45 साल की माने कहा सिख दंगों के दौरान, कि ना सिर्फ मेरे पती को मारा, ना सिर्फ मुझे गैंग रेप किया, बल्कि मेरे सामने मेरे बेटे पर केरोसीन चड़क कर, उसको आग लगा दी गई, और आज धरत की बात करते हैं, कहते हैं कि कश्मीर से कन्या कुमारी तक 130 दिन चल रहे थे, मैं जोडों के दर्द पर भाशन नहीं दूँगे अध्यक्ष महदे, लेकिन इतना जरूर कहूंगे, कि जिन वादियों को हिंदुस्तान ने खून से सना देखा है, जिन वादियों में गोलियों की आवाजे हर दिन सुनाई देती थी, जब ये उन वादियों में गए, तो जैसे कश्मीरी कहते हैं, शीन जंग कर रहे थे, बरफ के गोलों के साथ, अपने के, किजी परिजन के स खेल रहे थे अध्यक्ष महोदे, ये तब संभा हुआ, जब रधान मंत्री मोदी ने धारा तीन सो सत्तर हटाई, आज इस सदन में, उलेक हुआ है, कि ये गए है, आज इस सदन न उलेक हुआ है, कि ये यात्रा में गए, और यात्रा में क्या आश्वासन दिया, कि अगर इनका बस चले, तो धारा तीन सो सत्तर ये पुना स्थापित कर दे, धारा तीन सो सत्तर की वज़े से, कश्मीर की बेटियों को, दहेज के लिए, अगर प्रताडित किया जाता था, तो वहां की बेटियों के पास कानून का सहरा नहीं था, क्यूकि इन्हों ने धारा तीन सो सत्तर लगाई, कश्मीर में, अगर बेटियां प्रदेश के बाहर ब्याही जाती थी, तो उनके पैत्रिक संपत्ती पर उनका धिकार समाप्थ हो जाता था, क्यूकि इन्हों ने धारा तीन सो सत्तर लगाई, कश्मीर में, अगर चौदा साल से कम उम्र की बच्ची का, ठारा साल से कम उम्र की बच्ची का ब्यार अचा दिया जाता था, तो उसे कानून का संरक्षन नहीं मिलता था, क्यूकि इन्हों ने धारा तीन सो सत्तर लगाई, आज जो भगगए हैं सदन से उनसे कहना चाहती हूं, कि इस देश में ना धारा तीन सो सत्तर लोटेगी, इस देश में कभी भी पंडितों को रलिव सलिव गलिव का, हम की कोई देने वाले बचेगा नहीं, आज कई यहां पर बहने उपस्थित हैं, जो वहां से अपनी आक्रोश को और गाहुल जी के प्रती समर्थन को व्यक्त कर रही हैं, 84 के दंगो का विवरंट सुनकर, गिरिजा टिक्फू का विवरंट सुनकर, और मैंने स्वयम अध्यक्ष जी मनिपूर के मुख्यमंत्री से बात कर, त्वरित रूप से वहां पर लोग पकड़े जाएं, ना सिर्फ इसका वहां पर निवेदन किया, बलकि वो लोग पकड़ गए सीबी आई की इंक्वाइरी जारी है, लेकिन जो आज यहां बैठे हैं, मैंने उनसे पूछना चाहती हूं जो चले गए, उन्होंने कहा वो राजिस्थान गए है, और राजिस्थान में क्या हुआ महदे, गिरिजा टिक्कू को तो नब्बे के दशक में आरी से काठ द अलातकार होता है, इस सदन से दो महिला MPs उस परिवार से मिलती हैं, बच्ची जब जिन्दा थी गैंग रेप के बाद महदे, उसे काटा जाता है, फिर उसे भट्टी में डाल दिया जाता है, ये इन महिला सांसेदों का वक्तव्य है, कि जिस बच्ची को 14 साल की उमर में जब जीवित थी गैंग रेप के बाद भीलवारा राजिस्थान में काटा गया, जलाने के लिए फैका गया, उसका मात्रे का हाथ बट्टी के बाहर छूट गया था, मैं आज पूछना चाहती हूँ अध्यक्ष महदे, ये आज जो जो ज जोर से चिला रहे हैं, न्याय की गुहार इन्होंने तब नहीं लगाई, जब साट साल की एक महिला का पश्चिम बंगाल में उसकी नाती के सामने गैंग रेप हुए, कोट में केस लंबित है, इनका दिल नहीं दहला, और पूछ रहे थो, कि मनिपूर के बारे में, आप पस्तावना की उनसे कहती हूँ, नल्ली का मैसिकर हुआ, पाँच मिनिट के लिए कॉंग्रेस की एक मेत्री गई, लेकिन इनका क्या रुख था तब, 2012 में तरुंगोगोई जी ने स्वयम वक्तव्य दिया है, कि दंगे हो रहे हैं, लेकिन कॉंग्रेस की केंडर की सरकार, ना टूप्स दे रही है, ना इंटेलिजन्स दे रही है, कोक्रा जहार की बात करते हैं, ये मेरा वक्तव्य नहीं है, तबके कॉंग्रेस के मुझ्यमंत तरुंगोगोई का वक्तव्य है, कोक्रा जहार में इंसा होती है, धुबडी में तीन-तीन महीने कर्फ्यू रहता, आज महदे जो लोगतंत्र की दुहाई दे चुके हैं, हम बार-बार इस सदन में इस सदन में बार-बार एमेर्जेंसी की गाथा को याद करते हैं, इस सदन में हम लोग बार-बार उन नेताओं को, उन सामाजिक संस्थाओं को, उन मीडिया के बंधों को, उनकी प्रिंटिंग प्रेस कैसे जबरन बंद कए गई उसको, इस पर विस्त्रिक चर्चा होती है, लेकिन एमर्जेंसी के कालखंड में, साधारन महिला का इन्हों न ने क्या हश्र किया, सेलाता रेड़ी की आज बात करना जरूरी है, बैंगलूरू की जेल में बंद किया गया, और इसलिए बंद किया गया, क्यूंकि वो सोशलिस्ट थी, भाजपाई नहीं थी, सोशलिस्ट थी, और जब बंद किया, दो मई उन्निस सो शिहत्तर को, तब उन्होंने अपनी प्रिजनर्स डाइरी में लिखा, और मैं कोट कर रही हूँ, जो पॉब्लिकली अवैलेबल है, अपनी अपनी अचीवड़ी के शब्द है, जो उन्होंने इमर्जन्सी के कालखंड में जेल में लिखे, अपनी अचीवमेंट्स को बताते हुए, जून छे, उन्नीस सो चहत्तर में स्निहलाता रेड़ी लिखती है, यह कॉंग्रेस का इतिहास है, और यह भारत की बात करते हैं, आस्थमा की पेशन्ट थी यह महिला, जेपी जी को तो डायलेसिस ना करने दिया, आस्थमा की इस पेशन्ट को दवा नहीं लेने दी, वो दो बार आस्थमाटिक कोमा में गई, और आस्थमाटिक कोमा में जाते जाते, जब उनकी हालत बिगड़ी, तो पेरोल पर उनको 15 जैन्वरी, 77 में छोड़ा, चार्ट शीट में इस आउरत का नाम नहीं था, और पांच दिन बाद उनका देहान्थ हो गया, इनका इतिहास खून से सना है, और जिनकी हत्या हुई, आज वो इनको कटगरे में नहीं ला सकते, इसलिए आज इस सदन में मैं उनका नाम ले रही हूँ, उनके बारे में बोल रही हूँ, चाहते हैं कि मनिपुर पे चर्चा हो, महिलो मनिपुर पे चर्चा करने के लिए बार बार पारलमेंट्री अफेर्ज मंत्री ने गुहार लगाई, बार बार देश के ग्रह मंत्री ने कहा, हमारे शद्दे राजनाजी ने भी कहा, कि आप मनिपुर पे सदन पर चर्चा कीजिए, हम चर्चा के लिए तयार हैं भागे ये हमने भागे ये और हमने और भागने के पीछे कारण क्या क्योंकि ग्रह मंत्री जब बोलने लगेंगे पड़ते जब खुलने लगेंगी तब ये मौन साध लेंगे मौन मुद्रा का उलेक हुआ था मौन थे ये लोग कई चीजों पर और आज भी हैं अध्यक्स मौदे मेरे हाथ में के पीएमजी की एक रिपोर्ट है जो इनके कारेकाल से संबंदित है जो कहता है कि करप्शन की वज़े से यूप्ये की कारेकाल में हमारे देश की जीडिपी की ग्रोथ को नौ परसेंट का नेगिटिव इंपैक्ट होगा ये अंतरराष्ट्री एजेंसी बोल रही थी लेकिन ये चुप थे आज भी चुप हैं जो लोग जीरो लॉस थेयरी सिखाते थे आज उसी कांग्रेस के एक नेता को कोईला घोटाले के लिए सजा हुई है और वो चुप है लेकिन चुप और बहुत सारी चीजों में रहे महद हैं 2005-6 में यूपिये की सरकार को ये ग्यात हो गया था कि कुले में शौच करने की वजह से महिलाओं का बलातकार हो रहा है 2005-2006 में इनको पता था, ये सरकारी सर्वे में ग्यात हुआ है, लेकिन ये चुप थे, 2010 में वाइड बैंक की रिपोर्ट ने कहा, इनकी तब सरकार थी, कि स्वच्छता ना होने की बज़े से देश की GDP पर 6.4 का नेगिटिव इंपैक्ट है, ये चुप रहे, महिला का बलाकार खुले में शौच में हो रहा था, इनको पता था, ये चुप रहे, 2014 तक देश में केवल 39% आबादी को इन्होंने टॉइलेट की व्यवस्था सुनिश्चित करके दी, 2019 तक 100% कवरेज हुआ, 110 मिलियन टॉइलेट, ये हस्ते इस पर अधर जी, शायद इनको पता नहीं है कि एक महिला के लिए दिन की शुरुवात में शौच के लिए बाहर जाना, या सुर्यास्त का इंतजार करना, शौच के लिए बाहर जाना, और वहां उसका सारीरिक शोचन होना, बलातकार होना, ये कितनी बड़ी सामाजिक और क्रिमिनल चुनौती है, इस बात से इनको कोई सरवकार नहीं, इसलिए उपहास का विशे बनाते हैं, आज मुझे ये कहते वे शंजबिंदगी है, कि मैं यहां पर कह रही हूँ कि खुले में शौच करने वक्त औरत का बलाकार होता है, ये उपहास उड़ा रहे हैं, और महिला उपहास उड़ा रहे हैं, शायद यही लक्षन है, कॉंग्रेस मित अलाइंस के, कि औरत का बलाकार हो तो ये हसे, भारत मा की हत्या की बात हो, तो ये यहां पर तालियां पीते, ये कॉंग्रेस का लक्षन है, इनकी प्रस्तावना के वक्त ये कहा गया कि हम बात करेंगे मात्र एक व्यक्ति से हम किसी मंत्री से बात नहीं करेंगे क्योंकि मंत्रियों की कार्य शैली पर इनको चर्चा नहीं करनी और शायद सच भी है इनका अपना अनुभव है कि इनके यहाँ पावर का केंद्र बिंदू एक था यहाँ पर फर्क यह है कि हम सब कलेक्टिव रिस्पॉंसिबिलिटी के भागीदा है इसलिए आज जब गजेंडर शेखावजी के मंत्राले की ओर से टॉइलेट की विवस्था होती है तो मैं एक महीला सांसद और नागरिक के नाते इनका भी उतना ही अभिनंदन करती हूं जितना की प्रधान मंत्री जी का जल जीवन मिशन महदे है हमारे देश में जब इनकी सरकार थी तो मात्र तीन करोड परिवारों तक नलके से पानी पहुँचता था अब 2020 का आक्रा कहता है कि आपने तब तक 9.5 करोड तक पानी पहुचाया और अब लगबख 19 करोड चालीस लाक तक आपका पानी नलके से पहुँच चुका है लेकिन इनको इससे भी सरोकार नहीं कि अगर टॉइलेट बना महिलाओं का सोशन कम हुआ देश की साधारण महिला का सम्मान बढ़ा तो इनसे इनका कोई सरोकार नहीं सपष्ट है गरीब के घर में नल से जल पहुँचा तो कॉंग्रेस का उसका कोई सरोकार नहीं यह सपष्ट है और सही है हमारा सरोकार है देश हमारा है सेवा हमारी है आज यह उत्तेजित हैं कि मैं इस सदन में मंत्री मंडल के अपने कई सहयोगी साथियों का वर्णन करती हूँ एक ऐसी महिला मंत्री का वर्णन कर रही हैं जो वर्तमान में नहीं है जंधन के माध्यम से 23 करोड महिलाओं का बैंक का खाता खुला यह इनके लिए कोई मान्यता नहीं रखता यह मुझे स्विकार है यह हमारे लिए एहम है मुद्रा के माध्यम से 40 करोड लोगों को जो जीवन में कभी व्यवसाय नहीं कर पाते थे जिनके पास कॉंग्रेस की परसनल डाइलिंग मशीन नहीं थी उनको मुद्रा का लोन मिला 27 करोड लोन महिलाओं को दिये गए महिलाओं को अपना व्यवसाय शुरू करने के लिए 23 लाक करोड रुपया सैंक्शन किया गया मुद्रा के माध्यम से इनका उससे कोई सरोकार नहीं आठ करोड नौजवान हमारे राष्ट के इतिहास में फर्स टाइम अंट्रप्रणर्स बने इनका उससे कोई सरोकार नहीं एक लाक अस्ती हजार अकाउंट्स में स्टैंड अप इंडिया का चालीस हजार करोड का पैसा दिया गया असी प्रतिशत महिलाए प्लेज क्या तरी को वह अपनी बात के रिए तत्यों के आदार पर के रिए आप उसके खंडन करना है तो आप बोलना जब तत्यों के आदार पर करना गलत बात है नौ नौ गलत माने मंत्री जी माने मंत्री जी अब की मन अनुमती से जर में पुना बोलू जैसे कि मैंने कहां महिला का अगर आर्थिक सामाजी कुछ थान होता है तो इससे इनको कोई सरोकार नहीं सेल्फ एल्फ गृप की बात करते हैं जब इनकी सरकार थी तब मात्र 19 लग सेल्फ एल्फ गृप्स को इन्होंने 80,000 करोड का लोन दिया हमने 9 करोड महिलाओं को 5,000,000 करोड की आर्थिक व्यवस्था करके दी देश के सेल्फ एल्फ ग्रूप में यह हमारा अभिमान है जो आज महिला के बारे में चर्चा कर रहे हैं जब इन्होंने महिला संबंदित बजेट की व्यवस्था की तब इनके कारेकाल से 130 प्रतिशत जादा बजेट हमारे प्रधान मंत्री जी ने देश की महिलाओं को समर्पित किया यह हमारा अभिमान है आयुशमान भारत के अंतरगत 10 करोर परिवारों में महिलाओं को आयुशमान भारत का कार्ड मिला आज तक 2 करोड 60 लाग महिलाओं ने हॉस्पिटल वेलनेस सेंटर में सुविधाएं ली ब्रेस कैंसर में 12 करोड सौविकल कैंसर में 8 करोड महिलाओं ने स्क्रीनिंग कराई इनका उससे कोई सरोकार नहीं बलकि इनका उनसे सरोकार है दिल्ली में जिनोंने आयुशमान भारत योजना दिल्ली में लागू ही नहीं की इनका उनसे सरोकार है देश में मोधी सरोकार में 3 करोड 84 लाग घर बने जिन में से 2 करोड 86 लाग महिलाओं को मिले इनका उनसे कोई सरोकार नहीं क्योंकि गरीब महिला लगपती दीदी बन गई वो हमारा अभिमान है इनका नहीं हमारे देश में आठ करोड पचास लाख बेटियों ने समग्र सिक्षा के माध्यम से स्कूल में सेवा ली मुफ्त टेक्सबुक की सेवा ली बेटियां का ये उपलब्धी हमारा अभिमान है इनका नहीं पांच लाख से जादा बेटियों के लिए स्कूलों में अलग से टॉयलेट की विवस्ता हुई ये इनका अभिमान नहीं हमारा अभिमान है हमें अपनी बेटियों पे गर्व है पांच लाग दिव्यांग बेटियों को मंतली स्टाइपन्ड मिलता है ये सेवा हम देश की बेटियों को दे सकते हैं ये हमारे लिए बहुत बड़ा प्रभू का उपकार है एक लाग अठाईस जार बेटियों को मेरिटोरिय स्कॉलर्शिप दी जाती है बेटियों की एन्रोल्मेंट शक्त प्रतिशत है इस देश में ये हमारे देश के लिए गौरफ की बात है आज पहली बार पहली बार फीमेल एन्रोल्मेंट उच्च सिक्षा में महोदे दो करोड से जादा हुआ है महिलाओं का ये देश के लिए गौरफ की बात है आज दलित बेटियों का इंरोल्मेंट बढ़ा है 38% दलित बेटियों का उले करती हूँ, ये चिल्लाते हैं इनको दलित बेटियों से सरोकाद नहीं हमको है ये हमारे लिए गर्व की बात है आदिवासी बच्चे लड़किया 63% उनका इन्रोल्मेंट बढ़ा महद है आदिवासी बच्चों के साथ इनका कोई सरोकार नहीं आदिवासी बेटियों ने हमारे प्रधान मंत्री को सेवा का मौका दिया यह हमारे लिए प्रभू की असीम कृपा है नौर्थीज की बात करते हैं तो महिला ने नौर्थीज में 34% की इंक्रीज हुई है इन्रोल्मेंट में नौर्थीज के मेरे सभी साथियों को चाहे वो सदन में कहीं भी बैटे हो महिलाओं की दृष्टी से मैं अभिनंदन देती हूँ आज हमारे देश में महिला जो पी-एच्डी करती है 99.2 प्रचित्यत की वृद्धी हुई एंरोल्मेंट में पी-एच्डी करने वाली महिलाओं में ये हमारे लिए हिंदुस्तानी होने के नाते गौरव की बात है आज जो महिला सेक्षिक संस्थानों में सेवा दे रहीं युनिवर्सिटीज में, इंस्टिउशन में, कॉलेजिज में 66%, 66% उनकी वृद्धी हुई है आप हो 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 करते जाएं, हम तो उनके लिए बल्ले बल्ले ही करेंगे आज मुझे एक कहते हुए खुशी है कि हमारे लेबर मिनिस्ट्री ने कहा है कि एपिएफ में 28,70,000 महिलाओं ने अब अपने आपको सब्सक्राइबर बनाया है आज 2017 से लेकर 22 तक लगभग 1400 महिला साइंटिस्स को भारत सरकार की विविद स्कीम्स के अंतरगत सहयोग मिला है आज महिलाओं को मटर्निटी लीव में 26 हफते की पेड मटर्निटी लीव मोदी सरकार ने सुनिश्चित की है आज महिलाओं ने 3 करोड बेटियों ने महिलाओं ने प्रधान मंत्री मात्रवंदना योजना के अंतरगत 13,700 करोड रुपया अकने बैंक के ठाते में पाया है इस सेवा के लिए प्रधान मंत्री जी को अभार और बेटियों का अभिनंदन आज हमारे देश की बेटियां सैनिक स्कूल में पड़ सकती है इस एतिहासिक निंडे के लिए रक्षा मंत्री जी प्रधान मंत्री जी को अभार आज हमारी देश की बेटियों आम्ड फोसेज में पॉमिनेंट कमिशन पा चुकी है हमारे देश का गौरब बढ़ाने के लिए ऐसी बेटियों का आभार आज जो महीला और महीला हक के लिए यहां बोल रहें आप विशे पर बोल रही है और आभिशास पस्ताओ पर सब विशे पर बोल सकते हैं यह तरीका अच्छा है क्या बोलिए मादी आज वो भी शायद मजबूर है उनको भी रिमोट से डाइरेक्शन आया है इतना ही कहना चाहते हूँ कि आज एक तरफ हमारी बेटियों ने सेनिक स्कूल में आम्ड फोर्सिज में अपने प्रतिभा के अधार पर देश का गौरब बढ़ाया है दूसरी ओर बिना किसी पुरुष सहियोगी के हिंदुस्तान के इतिहास में पहली बार 4,313 मुस्लिम बहने अकेली हज के लिए गई और सुरक्षित हिंदुस्तान लोटी जो महिला हक की बात करते हैं महदे उनसे कहना चाहती हूँ महिला हक को संरक्षित करने के लिए जब हमारी सरकार ट्रिपल तलाग के कलंक को मिटाना चाहती थी तब महिला के हक में नहीं बलकि वोट बैंक के लालज में इन्हों ने सदन की कारवाई को त्याग दिया थै आज जब ये महिला सुरक्षा की बात करते हैं महुदे तो ये कहना उचित होगा कि एक तरफ निर्भेया फंड की रचना की घोशना करते हैं तेरा में एक काम निर्भेया फंड में नहीं करते लेकिन जो निर्भया के बलातकारी हैं उनको कांग्रेस नित अलाइंस के लोग बलातकारी के हाथ में दसजार रुपे और एक सिलाई की मशीन देते हैं आज हमें इस बात का गौरव है कि देश में 42 प्रोजेक्ट्स पांच हजार करोड की लगभग लागत से भारत सरकार के सोजन्य से बन रहे हैं जो महिला सुरक्षा के लिए ये ना कर पाए वो आज प्रधान मंत्री मोधी कर रहे हैं आज इंटिग्रेटेड इमर्जंसी रिस्पॉंस मैनेजमेंट सिस्टम के अंतरगत देश के 983 रेलवे स्टेशन्स पर महिला पैसेंजर्स के लिए 2400 घंटे सुरक्षा का प्रावधान किया गया आज कौनकन में विडियो सर्वेलिंट सिस्टम की विशेश व्यवस्था महिला संरक्षन और महिला सुरक्षा के लिए की गई आज चुकि रेल मंत्री बैठे हैं आर्टिफिशिल इंटेलिजन्स के आधार पर फेशल रेकिग्निशन सिस्टम इंटिग्रेटिड सर्वेलिंट सिस्टम ये सब भारत सरकार के सौजन्य से महिला सुरक्षा के लिए प्रधान मंत्री मोदी ने सुनिश्चित की एक बात पर मैं आपत्ति अभी दर्ज करती हूँ धक्ष्टे कि जिनको आज मुझसे पहले वक्तव्य देने का अधिकार दिया गया उन्होंने जाते जाते एक अभद्र यहाँ पर लक्षण के दर्शन दिये इस अज़ा जीनिस्टिक मैं को चैने ज़ीआ एक दर्शन दिया कि आपताँ दिये अन्होंने चाज़ा गसा एक को दर्शन की दर्शन का कि लिए वर्युक्ती कौए यहाँ व्ष्टे के चान की आचान को इस देश के सदन में कभी नही देखा गया यह उस खांदान के लक्षण है याद सदन में देश को पता चले लेकिन कहां गए हैं वहाँ पर क्या हालात हैं जक्ष महदे गोद भराई के नाम पर राजिस्थान में भासकर ने लिखा है कि राजिस्थान की कॉंग्रेस की सरकार जेब भराई कर रही है 13 से 20 महीने का अघरबाशे दिखाया जा रहा है राजिस्थान में और भारत की तिजोरी से पैसा लूटा जा रहा है इनका सरोकार महिला उठान से नहीं ये महिला के बारे में क्या सोचते हैं इनकी क्या हरकते हैं इनके नेता ने जाते जाते हैं यहां पर उसको प्रसारित कर दिया है लेकिन इने सरोकार इनके नेता को किस से है चीन से है तो चूंकि सब चीन में इतनी रुची लेते हैं कॉंग्रेस पार्टी के नेता इसलिए आज एक सुख़त समचार भी सुनाती हूँ चीन में 31st यूनिवर्सिटी गेंज हुआ 1959 से लेकर आज तक भारत को मात्र 18 पदक मिले इस बार 26 मेडल का रिकॉर्ड हिंदुस्तान के बच्चों ने स्थापित किया भारत मा के टुकडे के लिए तालिया बजाते थे भारत मा के बच्चों के लिए तो बजा दो ग्यारा गोल्ड, पाथ सिल्वर, दस ब्रॉंज आज देश के यूनिवर्सिटी के चात्र देखे कि 31st यूनिवर्सिटी गेंज में भारत का नाम रोशन करने वाले चात्रों के लिए मैं गुहार लगा रहे हूं कि कॉंग्रेस पार्टी यहां अभिनंदन कर दे लेकिन वो अभिनंदन से भारत के बच्चों को वंचिद रखते हैं बात अभिनंदन की निकली तो एक वो भी थे जिन्होंने आस्मान चीरा और दुश्मन को मूतोड जवाब दिया आज जो यक्ति यहां पर भारत की आवास का उलेक कर रहे थे उन्होंने भारत की आवास में आवास मिला कर तब नहीं बोला जब आतंकी हमला करते हैं उन्होंने भारत के आवाज से अपनी आवाज को भिन करते हुए इस सदन में भारत के रक्षा बलों से प्रमान मांगा इस सदन में लेकिन प्रमान क्यों मांगा क्यूंकि कुछ लोगों ने कहा हुगा और प्रमान मांगने का क्या सलीका है ये मीडिया के मित्रों के माध्यम से आया है ध्यान में देश के यूज क्लिक के आज बात करना थोड़ा मैं जरूरी समझती हूं यूज क्लिक नेवल सिंगम कुछ पत्रकारों को हिंदुस्तान में लिखते हैं कि किस प्रकार से हिंदुस्तान के खिलाफ न्यूज सर्कुलेट होनी चाहिए कैसे चाइना के समर्थन में अलग-अलग आर्टिकल लिखने चाहिए और इसे एक बार छप्वा दो तो ट्राइ कॉंटिनेंटल पब्लिकेशन इसको इकठ्था करके फिर काम आगे बढ़ाएगा मेरे एक पारलमेंटरी स्रयोगी निशिकान जी ने इस पर जब विशे उठाया तो मैं स्टब दूहूं कि कॉंग्रेस पार्टी ने डिमांड नहीं की कि अगर कोई बाहरी ताकत का पैसा लेकर हिंदुस्तान में विवस्थाओं को भंग करना चाहता है हिंदुस्तान को कलंकित करना चाहता है तो उस पर करवाई करो ऐसा कॉंग्रेस का पक्ष नहीं था कॉंग्रेस ने पक्ष ये लिया कि जो निशिकान दुबे के मुझसे शब्द निकले हैं उनको एक्सपंज कर दीजे लेकिन ये जो ट्राइ कॉंटिनेंटल पॉब्लिकेशन है महदे जिसके बारे में नाप E.D. को मने, New York Times को मने वो ट्राइ कॉंटिनेंटल पॉब्लिकेशन के जो मुख्य रिसर्चर हैं उनके वक्तव्य को कॉंग्रेस पार्टी अपने ओफिशल फेस्बुक पर क्यों डालती है ये मैं पूछना चाहती हूँ जो जान बूचकर भारत के किसानों के हितों के खिलाफ बोलते हैं उनका वक्तव्य प्राइ कॉंटिनेंटल पॉब्लिकेशन वालों का जो सीनियर फैलो ये रिसर्चर है उसका वक्तव्य कॉंग्रेस नैशनल कॉंग्रेस के फेस्बुक पर उननीस एप्रल दोहजार उननीस को क्यों पब्लिश होता है ये थोड़ा बहुत शोद का विशे है ये थोड़ा बहुत चर्चा का विशे है आज मैं ये कहना चाहती हूँ कि जब प्रस्तावना हुई मैं तो प्रस्तावना के विरुद्ध खड़ी हूँ मैं नरेंद्र मोदी जी के नित्रित्व पर राष्टर के सभी नागरिकों के साथ पुना विश्वास दर्शाते हुए अपना वक्त अव्य देती हूँ लेकिन राष्टर जी ने किस पर विश्वास जताया राष्टर जी ने विश्वास जताया मुस्लिम लीग पर कहा सेक्यूलर पार्टी है शायद राहूल जी ने ना पड़ा हो कि 80 के दशक में मुरादाबाद में 83 लोगों को मारने वाली मुस्लिम लीग राहूल जी को बताना पड़ेगा सेक्यूलर कैसे हुई राहूल जी को आज जवाब देना होगा कि वो राष्ट भक्ती की बात करते है तो क्या JNU में जाकर जब भारत तेरे टुकडे होंगे का नारा दे रहे थे वो राहूल जान्दी की देश भक्ती थी राहूल जान्दी को आज जवाब देना होगा है तो नहीं उनको आज जवाब देना होगा जिस अफजल गुरू ने इस संसद पर हमला किया उस अफजल गुरू के संरक्षक समर्थक को कॉंग्रेस पार्टी ने अपने पार्टी का नेता बना दिया जिसने कहा ये राहूल गांदी की देश भक्ती है राहूल गांदी की देश भक्ती आज बताती हूँ इन्होंने घबराईये मत आपी की निता बोलकर गए हैं घबरा क्यों हैं बैठी और आम से बोल रहे हैं मैं तुना बोलना चाहती हूं अध्यक्ष मौदे बहुत सारी विवधान आए अब राहुल जी की बात चलिए तो कृपा थोड़ी से अगर दीजिए दुबारा कहती हूं क्या बोले हैं और क्या बाहर बोले हैं देश के बाहर गए तो कहा आइडियाज अब इंडिया कॉन्क्लेव में that there is going to be a mars of surge इंडिया has massive amount of polarization ये राहुल गांदी के शब्द है इसका मतलब राहुल गांदी ने विदेश में जाकर कहा हिंदुस्तानी सोहार्द की धूमिका में नहीं रहते राहुल गांदी ने कहा कि हिंदुस्तानी भायचारे में इतना विश्वास नहीं करते राहुल गांदी ने कहा कि देश में उथल पुथल होगी मैं पश्ट करना चाहता हूँ विपक्ष इस उथल पुथल को कैसे इस्तमाल कर सकता है ये मैं सोच रहा हूँ फिर उनका शब्द है देश में केरोसीन फेला है हमें एक चिंगारी की जरूरत है आज पूछना चाहती हूं माचिस ढूंडते ढूंडते रहा हुल गांदी कहा का गए अमरीका गए तन्जीम अंसारी के साथ जो पाकिस्तानी इमाम जावद अहमद के साथ तालुक रखते हैं अमरीका में अपने कारिक्रमों को उनके साथ करवाया राहुल गांदी मिनाज खान जो हिंदुस्तान के खिलाफ आवाज बुलंद करते हैं उनके साथ उन्होंने मीटिंग की आज जो लोग इस देश में एस्पियोनाज के लिए पकड़े जाते हैं उनका राहुल गांदी ने जाकर विदेश में समर्थन किया वे तब से अडानी अडानी कर रहे हैं तो अब थोड़ा मैं भी बोल दूँ फोटो मेरे पास भी है इतना ही खराब है तो जीजा जी उसके साथ क्या कर रहे हैं तो निशिकान जी सही कहा किसी को सेट करो किसी को भेट करो पूछना चाहती हूं उनीस सो तिरानवे में मुन रापोर्ट में कॉंग्रेस की सरकार ने अडानी को जगा दी तब प्रधान मंत्री कौन थे कॉंग्रेस के थे वित्त मंत्री कौन थे मनमोहन सिंग थे अडानी बोल रहे हूं यूपिये के कारिकाल में अडानी को इन्होंने बहत्तर हजार करोड का लोन दे दिया क्यों दिया राजिस्थान में साथ हजार करोड से जादा का समझधा कर लिया गहलोज जी के साथ 20 हजार एकर जबीन ले लिया क्यों किया केरल में कॉंग्रेस की यूडियेस सरकार के साथ पोर्ट का काम क्यों दिया महराश्ट में जब कॉंग्रेस के पास सत्ता थी तो फिर कॉंग्रेस ने अडानी को पोट का काम क्यूं दिया बंगाल में हल दिया पोट का काम अडानी को क्यूं दिया 36 गड़ में कॉंग्रेस पार्टी ने अडानी को काम आदिवासियों ने मना किया पिर भी जूदिया अब इसमें बेटा कितना सेट होगा दामाद को कितना भेट होगा हम क्या जाने लेकिन आज और। अरे दमाद का मामला है बैड़又 भी गमाद आपका नहीं है जिनका है वो नहीं चल भार sido तजुर अरज बैठिये बैठ जाईए बैठ जाईए बैठ जाईए बैठ जाईए तउ पोहले घोटाले में पकड़े गाये तूजी में भी पकड़े जाएंगे बैट जाएए अब बताईए इस पूरी बला की जड़ मौद है पूरी बला की जड़ परिवारवाद में और परिवारवाद की राजनीदी की जड़ कॉंग्रेस पार्टी में है इनके अलाइंस के लोग चारा खाते हैं ये उनके घर मतन इनके अलाइंस के लोग रेल की नौकनी के लिए गरीब की जमीन खाते हैं जाके वो उनहीं लोगों को गले लगाते हैं और इनके सब के पीछे एखी मजबूरी है जो बड़ी विनम्रता से अज्वी तालिवी च्विकारी की मजबूरी हमारी की तीस्वी बार जनता कह रही प्र एक बार प्लीज के बारिए ओक्यों कि ना प्लीज कर रहे थे किसान की तो थे किसान का क्या हस्र करते हैं वो मैं बचाना चाहतु है अध्यकर थोड़ी सी मुझे मुखलत दे दें ये मैं कहना चाहती हूँ उस च्छेटरी की बाद जिसकी मैं प्रतिनी धी हूँ जहांपर बैटिये मांग कर रहे थे विद्याले की 1982 में किसानों ने चार भीगा दो विस्वा जमीन इंटर कॉलेज के लिए दी और अमेठी में भोके से किसानों की ये जमीन हड़पने वाले फाउंडेशन का नाम गांधी खांदान है 2019 में 2016 में राहुल जी दौरे में गए तिलोई बहातर लोगों ने कहा 200 चात्रों ने कि जमीन वापिस लगोए हमारे लिए कॉलेज की विवस्था के लोई उन ने लाइंस पार्टनर के साथ उन चात्रों को जेल भगा दिया 17 में जेल भगाया सेथा गौरी गंज में प्रवान है आजाओ गौरी गंज दूद का दूद पानी का पनी यह कर दूंगी गौरी गंज सेथा रोड पर जमीन हप जाली बुसियावा मार पर नन सिंग भानपूर पर हुनशी गंज में जमीन हत्याली ये उनका संस्कार है जमीन कौन कौन हड़पता है ये कौंग्रेस की गाथा पश्ट है जहां ये है वहाँ पर आज मैं अभिनंदन देती हूं रेल मंत्री का कि रेल कोच सर्पी राइबरेली में भी दस हजार कोचिस तब बनी जब नरेंद्र मोदी देश के प्रधान मंत्री बने पीड़ा हो रही है मैं बस इतना बताना चाहती हूं कि आज जो किसानों का दम भरते हैं बालियान साब शायद यान नहीं है मैं अमेठी के किसानों की ओर से विशेश बालियान साब आपको नत्मस्तक होकर आभार रख करती हूं राश्ट के इतिहास में पहली बार अमेठी में खाद की रहा कुत्री जब मोदी आए इन्होंने न खाद दी गौरी गंज में किसानों पर लाठी चार्ज करते थे राजनाची इसके साक्षी है इन्होंने 80% लोगों के पास अमेठी में जहां 5 दशक इन्होंने राज किया 80% लोगों को शौचाले नहीं दिया 70% लोगों के घर में बिजली नहीं दि और ये आज लोग तंत्र की बात करते हैं अपनी प्रतिभा की बात करते हैं आज मैं आभार वेक्ट करती हूँ अमेठी का पहला सैनिक स्कूल मोदी जी ने दिया 7.5 लाख लोगों को मुफ्त अनाज मोदी जी दे रहे हैं अमेठी का आज पहला मेडिकल कॉलेज जिसके नाम से इस खानाना तर्मीन हडप ली थी वो नरेंद्र मोदी ने दिलवाई आज मैं इतना कहना चाहती हूँ अध्धक्ष महद है जो अभी है नहीं जो 50 साल की उम्र के बाद देश देखने निकले थे वो देश के किस कोने में वर्तमान में है मैं नहीं जानती लेकिन इतना जुर्ण चाहिए एक सब्सक्राइब और रोम के एक फिलोसिपर का ये पद्धक्ष आपने मंत्री मंदल में अभिश्वास प्रस्ता लाया है तो मंत्री मंदल उस समंद में बोलेगा उस पर चल्टा हो रही है उसका अथ्तर भी आएगा प्रंटो नो जानती थे ना नियत थी ना देश के प्रतिम निश्था थी आज ना जो कभी हिंदू के हुए जिन्नों ने राम के अस्तित्तों को नकार दिया ना सिखों के साथ जिन्नों ने इंसाफ किया जो ना कभी महिलाओं के उत्थान के लिए समर्पित थे ना नौजवान के सशक्तिकरण के लिए समर्पित थे ना किसान के बलिदान को स्वीकार कर किसान की समर्धी के लिए समर्पित थे आज उनसे कहना चाहती हूँ कि जो समर्पित है जो सब के विश्वास के साथ सब का विकास कर रहा है उस पर देश को पुना अविश्वास दिखाएंगे 24 में पुना मोदी सरकार बनाएंगे इस अविश्वास प्रस्ताव का मैं मिशेद करती हूँ और भारत मा का जैकारा लगाते हुए जो भारत मा की हत्या की बात कर रहे थे मोदे उनसे कहना चाहती हूँ अंग्रेज आये चले गए मुगलिया सल्तनताई खतम हो गई हिंदुस्तान आज भी है और आगे भी रहेगा और हिंदुस्तान इस देश की तिजोरी की चाबी वापिस उनकी माताजी के हाथ में नहीं देगा